Hello friends, welcome back to my channel the taste of India. Friends, आज हम बनाएंगे Kadhi Chawal. जिन जिन के Kadhi Chawal फेवरेट है वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरे तो फेवरेट है, तो आप भी मुझे कमेंट करके बताइएगा अगर आपके Kadhi Chawal फेवरेट है तो। तो सबसे पहले हम बनाएंगे kadhi. इसके लिए मैंने खट्टी छाछ ली है। आपके पास छाछ नहीं हो तो दही से भी बना सकते हैं। अच्छे से इसे फेंटने के बाद मैंने इसमें Aadha Chhota bowl डाला है besan का। फिर मैंने मसाले डाले हैं, तो haldi powder, dhaniya powder, Lal mirch powder, white namak और फिर मैंने इसमें वाइट मिर्च पाउडर भी डाला है। अगर आपके पास हो तो डाल सकते हैं, वरना स्किप करें। आप मसाले अपने टेस्ट के according रखिएगा। फिर इधर मैंने कढ़ाई के अंदर इसे बनाने के लिए तेल डाला है, चम्मच राई डाली है, कड़ी पत्ते डाले हैं, अच्छे से इनको चटकने देना है। फिर मैंने इसके अंदर थोड़े से खड़े मसाले डाले हैं, तो दालचीनी, सूखी लाल मिर्च और मैंने एक तेज़ पत्ता डाला है, अच्छे से इन्हें चटकने दिया है। फिर मैंने चम्मच हींग इसमें ज़रूर डालिएगा। फिर मैंने इसमें लहसुन का पेस्ट डाला है, एक छोटा चम्मच। बारीक कटी हरी मिर्च डाली है, दो से तीन बारीक हरी मिर्च काटी थी मैंने और एक बारीक काट के मैंने प्याज डाला है। अच्छे से इसे मैंने गोल्डन होने तक पका लिया है। फिर जो kadhi का घोल हमने बनाया था वो इसमें डाल देना है। तो kadhi का घोल डालते ही तुरंत इसे चलाते रहना है, रुकना नहीं है। बनती है तो उफन के बाहर आती है, तो ये बर्तन थोड़ा छोटा लगा तो मैंने बड़े बर्तन में इसे ट्रांसफ़र कर दिया है, ताकि जब ये अच्छे से पके तो उफन के बाहर ना आए और हमारी जो kadhi है सुपर tasty बन सके। तो मैंने थोड़ा बर्तन चेंज कर दिया है। फिर अच्छे से इस बर्तन में मैंने उफान आने तक इसे पकाया है। लगभग ये 20 से 30 मिनट तक पकेगी, तो मैंने अच्छे से इसे 20 से 30 मिनट तक पकने के लिए छोड़ दिया है। मीडियम टू लो फ्लेम पे मैंने इसे पकाया है। अब चावल बनाने की तैयारी कर लेते हैं। तो चावल बनाने के लिए हमें चावल को भिगो के नहीं रखना है, सिर्फ धो लेना है। तो दो से तीन बार के पानी में मैंने अच्छे से इसे धो लिया है, ताकि इसमें जितनी भी डस्ट वगैरह हो निकल जाए। अच्छे से दो से तीन बार आप इसे धो लीजिएगा। तो धो के मैंने चावल तैयार कर लिए हैं। इधर मैंने दूसरे गैस पे रखी है कढ़ाई, उसके अंदर तीन Chhote chammach oil डाला है। ऑयल गर्म होने के बाद एक बड़ा चम्मच मैंने इसके अंदर डाला है जीरा। jeera rice बना रहे हैं तो जीरा मैंने ज़्यादा डाल दिया है। Lambe slice में कटी हरी मिर्च डाली है, Lambe slice में कटे प्याज डाले हैं। इसके अलावा हमें इसमें कुछ नहीं डालना है। जो चावल हमने धोए थे बस वो इसमें डाल देने हैं। आप चाहें तो मसाले वाले चावल भी बना सकते हैं, पर मुझे jeera rice ही पसंद है तो मैंने ये ही बनाए हैं। आधा मिनट ऑयल के अंदर अच्छे से इन्हें सेक लेना है। फिर Aadha Chhota chammach kala namak डाला है, आप चाहे तो वाइट नमक डाल सकते हैं। अच्छे से फिर से मिक्स कर देना है। फिर इसमें डालना है पानी। मैंने दो कटोरी चावल लिए थे तो मैंने इसके अंदर तीन कटोरी पानी डाला है। अगर आप एक कटोरी चावल ले रहे हैं तो आप इसके अंदर दो कटोरी पानी डालिएगा। फिर अच्छे से इसे पकने के लिए छोड़ दिया है मैंने ढक्कन लगा के। इसे हमें सिर्फ पंद्रह मिनट पकाना है। तो अच्छे से मैंने पंद्रह मिनट पकाया है। लगभग इधर हमारी kadhi भी बन चुकी है। तो इसे अच्छे से मैंने मिक्स करके dhaniya patti डाल के ढक्कन लगा के मैंने साइड कर दिया है। तो इधर हमारी kadhi तैयार है। पंद्रह मिनट बाद हमारे चावल भी खिले खिले बन के तैयार है। तो kadhi और चावल दोनों तैयार है। तो अब इधर हम इसे कर लेते हैं सर्व। तो सर्व करने के लिए बाउल के अंदर सबसे पहले kadhi निकाल ली है। सुपर tasty kadhi बनी है फ्रेंड्स। आप चाहे तो दोबारा इसमें तड़का भी लगा सकते हैं, पर मैंने नहीं लगाया है। इधर Khile Khile chawal भी बन के तैयार है। अगर आपको recipe पसंद आई हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और आप भी इस तरह की tasty सी Kadhi Chawal बनाएं। Thank you so much.